आली के सालों में ग्रोकोडाइल फार्मिंग एक बहुत ही मुनाफिदार और रेगूलेटिट इंडस्ट्री बन गई है खास तोर पर चाइना और थाइलिन जैसे देशों में लेकिन ग्रोकोडाइल की खेती कैसे होती है इसे इतना फाइदा क्यूं होता है और इन प्री हिस्टॉरिक रेप्टाइल्स को पालना कितना महेंगा है चलिए जानते हैं लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूंगा और याद दिलाना चाहूंगा अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग के बारे में डीटेल में विस्तार में जानकारी पाना चाहते हैं वो भी एक्सपर्ट्स की जबानी तो मातर 399 रुपे की सब्सक्रिप्शन आप खरीच सकते हैं जहां आपको वो सारी की सारी जानकारी मिल जाएगी जो आपकी बहुत मदद करेगी और वो भी स्टेप बाई स्टेप तो चलिए अब वापस आते हैं इस वीडियो की तरफ आज हम क्रोकडाइल फार्मिंग की दुनिया में डाइफ करेंगे इस प्रोसेस, एकनोमिक्स और ग्लोबल इंपक को समझेंगे तो चलिए एक्स्प्लॉर करते हैं क्रोकडाइल फार्मिंग क्या है? क्रोकडाइल फार्मिंग का मतलब है क्रोकडाइल की ब्रीडिंग और रेरिंग, मेंली उनकी स्किन्स और मीट के लिए। ये प्राक्टिस कुछ दिनों से चली आ रही है। और अब ये चाइना, थाइलिंड, वियेटनाम और कुछ आफ्रिकन देशों में बहुत स्पीशीज जैसे कि सायमीस क्रोकडाइल और सॉल्ट वाटर क्रोकडाइल को सेमी एक्विटिक परियावरन में पाला जाता है, जो उनके प्राक्रूतिक हैबिटाइट को रेप्लिकेट करता है। एक फुली मचौर क्रोकडाइल का वजन तीन सो से हजार किलो तक का हो सकता ह और इन्हें पालने के लिए एक्सपर्टीज और अच्छा इंवेस्मेंट बहुत ज़रूरी है। क्रोकडाइल फार्मिंग का प्रोसेस क्या है? चलिए इसे समझते हैं। क्रोकडाइल फार्मिंग की शुरुआत ब्रीडिंग से होती हैं। फीमेल क्रोकडाइल साल में 30 से 60 अटने देती हैं। स्बीशीज के हिसाप से ये अंडे ध्यान से इकटे किये जाते हैं और इंक्यूबेटर में रखे जाते हैं लगभग 90 दिन के बाद hatchlings बाहर निकलते हैं और स्पेसिफिकली डिजाइंड इंक्लोजर में शिफ्ट किये जाते हैं रेरिंग प्रोसेस तीन से पांट साल तक चल सकता है जो प्रॉडक्ट मीट या लेदर पर डिपेंड करता है फार्म्स इन रेप्टाइल्स को अच्छी तरह से फीड करते हैं खास तोर से मचली और चिकिन से स्वास्ट और ग्रोथ रेट मेंडेन करने पर फोकस करते हैं क्रोकडाइल फार्मिंग क्यों करनी चाहिए ये भी जानते हैं Crocodile farming बहुत profitable है, खास तौर पर दो primary products चमड़ा और मास की वज़े से Crocodile skin दुनिया के finest leathers में से एक माना जाता है, जो durability, texture और exclusivity के लिए जाना जाता है Top luxury brands जैसे की Herms, Louis Vuitton और Gucci, Crocodile skin का इस्तमाल high-end handbags, belts और shoes बनाने के लिए करते हैं Exotic leather की global demand बढ़ रही है, और high quality crocodile skin 600 US dollars से 1.500 US dollars per square meter तक बीची जा सकती है और ये सिर्फ leather है, crocodile meat भी चाइना जैसे देशों में delicacy माना जाता है, जिसे medicinal properties के लिए भी जाना जाता है Economic impact और खर्चे, अब ये कैसे होंगे? थोड़ा numbers पर बात करते हैं Crocodile Farm शुरू करने के लिए significant investment चाहिए होता है Initial setup cost पचास हजार US dollars से लेकर 1.000.000 US dollars तक हो सकता है Operation के scale पर depend करते हुए इसमें land, facilities और breeding stock शामिल है Annual operating costs जो feeding, healthcare और maintenance कवर करते हैं वो 30.000 US dollars से 1.000.000 US dollars तक हो सकते हैं Initial cost के बावजूद, return on investment काफी substantial होता है जब crocodiles mature होते हैं तो हर एक crocodile skin और meat के लिए 3.000 USD से 6.000 US dollars तक का yield दे सकता है एक farm में hundreds या thousands of crocodiles हो सकते हैं इसलिए potential profits काफी बड़े होते हैं अब बात करते हैं sustainability और regulation की जैसे जैसे industry बढ़ रही है वैसे वैसे sustainability और ethical practices पर भी focus बढ़ रहा है Thailand और China जैसे देशों ने strict regulations implement किये हैं ताकि crocodile farming wild populations की over exploitation ना करें certified farms को breeding, welfare और environmental impact के लिए specific guidelines follow करनी होती है ये approach conservation efforts में मदद करती है और consumers का confidence भी boost करता है sustainable practices अब crocodile farms के लिए एक key marketing point बन गई है खास तोर पर जब consumers ego conscious होते जा रहे हैं crocodile farming शायद एक niche industry लगी है लेकिन ये global markets और sustainability efforts में significant role play करती है चाहे crocodile leather की luxury हो या फिर meat की delicacy इन reptiles से मिलने वाला value immense है तो अगर आपके मन में crocodile farming को लेकर के कोई भी सवाल हो हमें please comment section में जरूर पूछे और हमेशा की तरह अगले वीडियो तक happy farming